तो गाइज आप सबके कमेंट पढ़ने के बाद मैं आपको दिखाऊंगे मेरे स्टों के शेव पूरी कैसे बनती है तो इस वीडियो को बहुत ही ज़दा प्यार दिखाना सबसे पहले में प्लेट में पाद पूरी ले लिती हूं और याँ पे बन रहा है गरम रगड़ा तो पहले पूरी में डाल देती हूं मीटी चटनी फिर तोड़ा तीका पनाने के लिए डाल देती हूं तो दिना हरा दन्या हरी मिर्च वाली तीकी चटनी फिर आएगा गरम प्याज डालके इसके उपर दो तिन पापड़ी क्रश करके डाल देती हूं और स्वादा नसर डाल देती हूं मीटी चटने के साथ तीका चटने फाइनली इसके उपर आएगा शेव याने नमकी और प्याज धनिया पत्ते किसा शिवपुरी बनके तैया तो आपको शिवपु